भाजपा नगर मंडल आबू रोड ने भारत रत्न एवं पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की मनाई जन्म जयंती। आज भाजपा नगर मंडल आबू रोड ने भारतीय जनता पार्टी के प्रथम राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रखर कवि भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की मनाई जन्म जयंती। कार्यक्रम सेठ परसादी लाल धर्मशाला में किया गया आयोजित। भाजपा जिला उपाध्यक्ष आबू भाई पटेल नगर पालिका अध्यक्ष मगन दान चारण, मंडल अध्यक्ष भूपेंद्र संबरिया एवं बुद्धिजीवी प्रकोष्ठ के जिला संयोजक मनीष परसाई के सानिध्य में हुआ आयोजन। कार्यक्रम का मंच संचालन महामंत्री दिनेश सेन ने किया। महामंत्री सेन ने बताया कि अटल जी का जन्म 25 दिसंबर 1924 को हुआ था। वो भाजपा के संस्थापक सदस्य एवं प्रथम राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। उन्हें एक कवि के रूप में भी जाना जाता है और उन्हें कविता लिखने एवं पढ़ने का बहुत शौक था। नगर पालिका अध्यक्ष मगन दान चारण ने बताया कि वह चार दशकों से भारतीय संसद के सदस्य थे। लोकसभा के निचले सदन में दस बार और दो बार राज्यसभा के ऊपरी सदन में चुने गए थे। उन्होंने लखनऊ के लिए संसद सदस्य के रूप में कार्य किया। 2009 में उत्तर प्रदेश जब उन्हें स्वास्थ्य संबंधी चिंता सताने लगी तो उन्होंने सक्रिय राजनीति से विदाई ले ली। कार्यक्रम में मंडल अध्यक्ष भूपेंद्र संबरिया ने बताया कि अटल सरकार ने 11 और 13 मई उन्नीस सौ अठानवे को पोखरण में पाँच भूमिगत परमाणु परीक्षण विस्फोट करके भारत को परमाणु शक्ति संपन्न देश घोषित कर दिया। इस कदम से उन्होंने भारत को निर्विवाद रूप से विश्व मानचित्र पर एक सुदृढ़ वैश्विक शक्ति के रूप में स्थापित कर दिया। यह सब इतनी गोपनीयता से किया गया कि अति विकसित जासूसी उपग्रहों व तकनीक से संपन्न पश्चिमी देशों को इसकी भनक तक नहीं लगी। यही नहीं, इसके बाद पश्चिमी देशों द्वारा भारत पर अनेक प्रतिबंध लगाए गए, लेकिन वाजपेयी सरकार ने सबका दृढ़तापूर्वक सामना करते हुए आर्थिक विकास की ऊंचाइयों को छुआ। 19 फरवरी 1999 को सदा ए सरहद नाम से दिल्ली से लाहौर तक बस सेवा शुरू की गई। इस सेवा का उद्घाटन करते हुए प्रथम यात्री के रूप में वाजपेयी जी ने पाकिस्तान की यात्रा करके नवाज़ शरीफ से मुलाकात की और आपसी संबंधों में एक नई शुरुआत की। कुछ ही समय पश्चात पाकिस्तान के तत्कालीन सेना प्रमुख जनरल परवेज मुशर्रफ की शह पर पाकिस्तानी सेना व उग्रवादियों ने कारगिल क्षेत्र में घुसपैठ करके कई पहाड़ी चोटियों पर कब्जा कर लिया। अटल सरकार ने पाकिस्तान की सीमा का उल्लंघन न करने की अंतर्राष्ट्रीय सलाह का सम्मान करते हुए धैर्यपूर्वक किंतु ठोस कार्रवाई करके भारतीय क्षेत्र को मुक्त कराया। इस युद्ध में प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण भारतीय सेना को जान माल का बहुत नुकसान हुआ और पाकिस्तान के साथ शुरू किए गए संबंध सुधार एक बार पुनः शून्य हो गए।